नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपको BPSC बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड अपडेट आपको देते रहते हैं। जो भी अपडेट मेरे पास आता है वो अपडेट हम आपके पास पहुंचाने का प्रयास करते हैं। बहुत सारे पास लोग को यही एक सुविधा है यूट्यूब के माध्यम से ही। तो जो भी अपडेट आएगा या आता रहेगा वो अपडेट हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको देंगे। और साथ में अगर वीडियो से पहले अपडेट पाना चाहते हैं तो जो लोग ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं, Telegram Group, Whatapp Group, सारा ग्रुप का लिंक वहाँ पे दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको पल पल का अपडेट मिलता रहेगा। Telegram Group है, Bihar BPSC शिक्षक सिलेबस है, उसमें ज्वाइन कर लीजिए। शिक्षक नियोजन अपडेट है, पाँच हज़ार लोग उसमें हैं, उसमें ज्वाइन कर लीजिए। ग्रुप है, सारे ग्रुपों में आप लोग ज्वाइन कर लीजिए तो अच्छा रहेगा। चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि BPSC अगस्त में लेगा शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा, यानी कि आपके पास टाइम नहीं है। डेट का अनाउंसमेंट किया जा रहा है कि अगस्त में लेगा, लेकिन सिलेबस अभी तक जारी नहीं किया गया है। एक महीना अभ्यर्थियों का ऐसा ही बर्बाद हो गया। दस अगले दस तारीख को नियमावली जारी किया गया था, लेकिन सिलेबस अभी तक जारी नहीं हुआ। अभ्यर्थी परेशान है कि हम पढ़े तो क्या पढ़े। यहाँ पे देख सकते हैं कि मंत्री के पास पहुंची रोस्टर क्लियरेंस की फाइल, ये भी साथ में आपको बताएंगे। और यहाँ देख सकते हैं ये भी दिया हुआ है कि बिहार में वन पॉइंट अठहत्तर लाख शिक्षकों की वैकेंसी इसी माह आएगी। अगस्त तक परीक्षा सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगी। शिक्षा विभाग ने आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के लिए जिलों को भेजी है रिक्तियाँ। ये जो न्यूज़ है दैनिक भास्कर का है और वो जो न्यूज़ है प्रभात खबर का है। तो दोनों न्यूज़ों को एनालिसिस करेंगे और कुछ पॉइंट ऐसा निकल के आएगा जो आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि एग्जाम से पहले आपके पास अगर जानकारी ना होगी किसी चीज़ को तो आप बहुत परेशानी में पड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। <clears throat> बिहार में शिक्षकों की स्वीकृति एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों के आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के लिए गुरुवार देर शाम सभी जिलों को रिक्तियां भेज दी गई है। यानी कि जिलों के पास जो जिला रोस्टर की थी रिक्ति दी थी शिक्षा विभाग को, उसे फिर से जिलों के पास भेज दिया गया है रोस्टर क्लियरेंस करने के लिए। यानी कि किस कैटेगरी में कितनी सीटें जाएगी वो अब बनकर आएगा। मान लें कि जिस कैटेगरी से आप हैं, मान लें कि आप ओबीसी हैं तो ओबीसी मेल बनेगा, फीमेल बनेगा, ईबीसी मेल बनेगा, फीमेल बनेगा, जनरल मेल बनेगा, फीमेल बनेगा, ईडब्ल्यूएस मेल बनेगा, फीमेल बनेगा, एसटी मेल फीमेल और एससी मेल फीमेल, इस तरह का बनेगा। अगस्त अंत तक परीक्षा की संभावित है, यानी कि अगर आपको परीक्षा देखने को मिल सकता है तो वो अगस्त के अंत में आपको देखने को मिल सकता है। साल के अंत तक चयनित अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग मिल जाएगी, यानी कि 2023 में ही आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा अगर आप पास कर जाते हैं BPSC का एग्जाम। नहीं पास करिएगा तो, तो बहुत पछताइएगा, लेकिन अगर पास कर जाइएगा तो फिर आपके हाथ में लड्डू ही लड्डू होगा। कक्षा छः से आठ तक लगभग पैंतीस हज़ार पद, यानी कि कक्षा एक से पाँच के शिक्षकों की पुनौती से भरने के लिए रखा गया है। BPSC के सचिव सह परीक्षा नियंत्रक रवि भूषण ने बताया कि रिक्ति मिलने के एक सप्ताह के अंदर वैकेंसी जारी होगी। यानी कि जब जिला से रिक्ति शिक्षा विभाग को मिलेगा और शिक्षा विभाग डायरेक्ट BPSC को देगा तो उसके अंदर यानी कि एक सप्ताह के अंदर आपको ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। एक माह आवेदन के लिए समय होगा, यानी कि जो फार्म भरने का समय होगा वो एक माह का होगा। अगस्त में परीक्षा लेकर रिजल्ट जारी हो जाएगा, यानी कि जो अगस्त में परीक्षा होगा तो सितंबर या अक्टूबर, समझिए अक्टूबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा दशहरा या दिवाली तक। सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगा। यहाँ पे देखिए क्लियर कहा गया है जो होगा सौ नंबर का होगा, क्योंकि कल बोला गया था कि जो प्राइमरी का होगा उसमें जीके और जीएस ही खाली होगा। तो परीक्षा में कक्षा वन से फाइव तक समान अध्ययन का प्रश्न और कक्षा छः से आठ व कक्षा नौ और दस तथा कक्षा ग्यारह बारह के लिए समान अध्ययन के साथ ही संबंधित विषय से भी प्रश्न होंगे। सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ परीक्षा होगी। सिलेबस व परीक्षा पैटर्न अंतिम रूप से एक सप्ताह में तय हो जाएगा, यानी कि 10 तारीख के आसपास आपको सिलेबस भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि सिलेबस के आधार पर ही आप तैयारी कीजिएगा। जब तक आपके पास सिलेबस नहीं आएगा तो आप क्या पढ़िएगा। पढ़ने का बहुत सारे समुद्र हैं, कौन समुद्र में आप डुबकी लगाइएगा, कहाँ पे आप जाके पकड़िएगा कि हमको समुद्र में ये व्हेल देखना है, ब्लू देखना है, ये सब कहाँ से आप देखिएगा। तो आपके लिए सिलेबस होना बहुत ज़रूरी है, तभी किसी एग्जाम की तैयारी आप कर सकते हैं। ये भी देख लेते हैं कि इसमें क्या पॉइंट निकल के आ रहा है। BPSC अगस्त में लेगा शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा, मंत्री के पास पहुंची रोस्टर क्लियरेंस की फाइलें। ये तो बताए थे कि ये प्रभात खबर का है, चलिए इस खबर को भी विस्तार से देख लेते हैं। राज्य सरकार द्वारा संचालित विद्यालयों में एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस विद्यालय अध्यापकों की नियुक्ति के लिए BPSC द्वारा ली जाने वाली परीक्षा अगस्त में होने की संभावना है, यानी कि अगस्त में आपको लिया जाएगा। BPSC के सचिव रवि भूषण ने गुरुवार को कहा कि अगले दस दिनों में उनको सरकार से अधियाचना मिलने की संभावना है, यानी कि दस दिनों के अंदर BPSC को सरकार से याचना मिल जाएगा। आयोग ने पहले ही मामले में उच्च स्तरीय बैठक करके विज्ञापन का प्रारूप तय कर रखा है, यानी कि जो BPSC है, BPSC बोर्ड है, वो जो सिलेबस है या जो नोटिफिकेशन है उसका तैयारी करके वो बैठा हुआ है। जैसे ही अधिसूचना शिक्षा विभाग या बिहार सरकार के तरफ से BPSC को जाएगा वो तुरंत अपडेट कर देंगे, यानी कि उनके पास टाइम नहीं होगा, लेट नहीं होगा, किसी तरह का कोई बहानेबाजी नहीं होगा। बहानेबाजी सिर्फ सरकार के पास होता है, किसी बोर्ड के पास नहीं। बोर्ड कह रहा है कि हम सारी तैयारी करके बैठे हुए हैं, आप मुझे जो याचना देना है, जो नोटिफिकेशन देना है वो दीजिए, बाकी हम तैयारी करके आपको देंगे।
पंद्रह मई तक यानी अधियाचना मिलती है तो उसके बाद एक सप्ताह विज्ञापन निकालने में लगेगा। मई अंत तक विज्ञापन आएगा, यानी कि मई और भर जून आपको फॉर्म भरने के लिए अप्लाई दिया जाएगा। मई अंत तक विज्ञापन आएगा और एक महीना अभ्यर्थियों को आवेदन करने और त्रुटि सुधार आदि के लिए भी मिलेगा। यानी कि आप आवेदन किए और उसमें त्रुटि हो गया तो आपको त्रुटि सुधार करने का भी मौका मिलेगा। इस प्रकार जून अंत तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। उसके बाद परीक्षा केंद्रों की व्यवस्था आदि करने और अन्य इंतजाम में भी एक से डेढ़ महीने का समय लगेगा। ऐसे में अगस्त के पहले सप्ताह या मध्य तक शिक्षक नियुक्ति परीक्षा होने की संभावना है। एक ही चरण की होगी परीक्षा, जो परीक्षा होगा वो एक ही चरण में होगा। शिक्षकों की नियुक्ति के लिए ली जाने वाली परीक्षा में पीटी नहीं होगी, यह एक ही चरण में ली जाएगी, जैसे कि प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक नियुक्ति परीक्षा ली गई थी। परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकृति की होगी और चार विकल्पों वाले बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि पाँच नहीं होगा, चार ही होगा। एक से पाँच तक स्कूल अध्यापकों को सिर्फ जीएस के सवाल होंगे। शिक्षक नियुक्ति का सिलेबस BPSC एक सप्ताह के भीतर जारी कर देगा। सिलेबस प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक नियुक्ति परीक्षा से मिलता जुलता रहेगा। BPSC के सचिव राजीव भूषण ने बताया कि एक से पाँच तक के लिए समान अध्ययन से ही प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें समान ज्ञान और समान विज्ञान के प्रश्न रहेंगे, जबकि कक्षा छः से आठ से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह तक के लिए ली जाने वाली परीक्षा में समान अध्ययन के साथ साथ वैकल्पिक विषय से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि मंत्री के पास पहुंची रोस्टर क्लियरेंस की फाइलें। विद्यालय अध्यापकों की भर्ती के लिए रोस्टर क्लियरेंस का जिलेवार प्रस्ताव बन गया है। फाइल पर अंतिम मुहर के लिए शिक्षा मंत्री को प्रस्ताव भेजा गया है। विभाग ने इस पर तकनीकी मुहर लगा दी है। जानकारों के मुताबिक सोमवार को जिलेवार रोस्टर क्लियरेंस के लिए शिक्षकों की सूची जिलों को भेज दी जाएगी। वहां से रोस्टर क्लियरेंस पूरा कराने के बाद रिक्तियां जारी की जाएगी। सूत्र बताते हैं कि सरकार जिलों से रोस्टर क्लियरेंस करने कराने का अधिकार पंद्रह दिन समय देगी। सरकार चाहती है कि हर हाल में मई के अंतिम सप्ताह तक रिक्तियों का विज्ञापन जारी हो जाए। तो ये अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इसी तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।